मुबारक हो दोस्तों, नया साल आया है। कब तक जियोगे नफ़रतों के सायों में। Hello friends, welcome to Snowfood channel. आज हम बनाने जा रहे हैं muharram special sharbat. इस sharbat को हम healthy, टेस्टी और बहुत आसान तरीके से आपको बनाकर बताएंगे। तो चलिए बनाना शुरू करते हैं muharram special sharbat बहुत आसान तरीके से। तो sharbat बनाने के लिए हम लेंगे साबूदाना। साबूदाना हम लेंगे हंड्रेड ग्राम यानी कि सौ ग्राम। इसको एक घंटा टाइम पहले ही हम भिगो कर रख लेंगे। इसके बाद हम बादाम लेंगे। बादाम यहाँ पर लूँगी पंद्रह से बीस, इसको भी पानी में डालकर भिगो कर रख लेंगे। इसके बाद हम एक बोल में एक लीटर दूध डाल लेंगे। यहाँ पर हम healthy sharbat बना रहे हैं इसलिए पानी नहीं डालेंगे। दूध को हम बॉईल करने के लिए रख लेते हैं। अब चलिए हम बादाम छीलते हैं। अच्छा, अगर आप बादाम को जल्दी भिगोना चाहते हैं तो गर्म पानी डालकर रख दीजिए थोड़ी देर के लिए। इससे क्या होगा कि बादाम जल्दी भीग जाएंगे। यहाँ पर देखिए मैंने बादाम छील लिए हैं। अब इसको एक जार में डाल लूँगी। जार में डालने के बाद यहाँ पर लूँगी खसखस। खसखस हम लेंगे दो से तीन टेबलस्पून। इसको भी हम जार में ट्रांसफ़र कर लेंगे। इसके बाद हम लेंगे पिस्ता। पिस्ता यहाँ पर लेंगे दो से तीन टेबलस्पून। इसके बाद डालेंगे काजू। काजू भी डालेंगे दो से तीन टेबलस्पून। तो बिना पानी डाले हम इसका एक पेस्ट बना लेंगे, क्योंकि जब हम बिना पानी डाले इसका पेस्ट बनाएंगे ना तो ये अच्छी तरह से बारीक होता है। और यहाँ पर देखिए मैंने इसको थोड़ा सा बारीक कर लिया है। अब हम डालेंगे दूध। यहाँ पर दूध डालूंगी दो बोल। यहाँ पर देखिए मैंने एक बोल दूध डाल लिया है और एक कटोरी दूध डाल लूँगी। तो दो कटोरी दूध डालने के बाद इसका हम एक बारीक पेस्ट बना लेंगे। यहाँ पर देखिए, अब देखिए एक स्मूथ पेस्ट बन चुका है। इसके बाद जो हमने साबूदाना भिगोने के लिए रखा था एक घंटे के लिए, इसको हम डाल लेंगे। पानी के साथ ही हम डाल देंगे। साबूदाना में बहुत सारे न्यूट्रिशंस होते हैं, इसीलिए इसका पानी भी हम नहीं वेस्ट करेंगे। अब चलिए इसको पकाते हैं। धीमी आंच पर हिलाकर पकाइए, नीचे तक हिलाकर पकाइए, नहीं तो साबूदाना जल जाएगा। दूध को नीचे से दाग लगने का चांसेस रहते हैं, इसीलिए अच्छी तरह से इसको पकाइए। जब तक ये ट्रांसपेरेंट ना हो जाए इसको पकाइए। यहाँ पर देखिए ट्रांसपेरेंट होने के बाद इस तरीके से आप हाथ में लेकर, यहाँ पर देखिए इस तरीके से आप हाथ में लेकर देखिए, अगर ये सॉफ्टली हो जाएगा तो इसका मतलब साबूदाना पक चुका है। इसके बाद एक बोल शक्कर डाल लीजिए। शक्कर डालकर मिक्स कर दीजिए। इसके बाद जो हमने पेस्ट बनाया था ड्राई फ्रूट्स का, उसको डाल लेंगे। तो ये ड्राई फ्रूट्स का पेस्ट बहुत ही healthy रहेगा। sharbat में हम इसीलिए डाल रहे हैं कि जब आप ये sharbat पियेंगे तो आपकी इम्यूनिटी भी बूस्ट हो जाएगी और बहुत ही healthy रहेगा ये sharbat. इसमें हमने कोई भी आर्टिफिशियल फ्लेवर्स नहीं ऐड किया है। इसके बाद देखिए अगर पेस्ट थोड़ा सा मोटा रह जाएगा तो इसको इस तरीके से हिलाकर पका लीजिए।
धीमी आंच पर हम बस पाँच मिनट तक पकाएंगे। पाँच मिनट के बाद अब हम इसको असाइड रख लेंगे। इसके बाद हम लेंगे ड्राई फ्रूट्स। गार्निशिंग के लिए हम ड्राई फ्रूट्स लेंगे थोड़े से बादाम, थोड़े से पिस्ता और थोड़े से काजू। आप अपने पसंद के कोई भी ड्राई फ्रूट्स डाल सकते हैं। इसमें किशमिश भी डाल सकते हैं। मेरे बच्चों को किशमिश पसंद नहीं है, इसीलिए मैं किशमिश ऐड नहीं कर रही हूँ। अब हम इसको बारीक काट लेते हैं। यहाँ पर देखिए, इस ब्लेंडर की मदद से मैंने इस तरीके से बारीक ड्राई फ्रूट्स को काट लिया है। अब हम चलिए गार्निशिंग करते हैं। जो शरबत हमने बना लिया है उसको एक बोल में ट्रांसफ़र कर लेते हैं। इसमें आप चाहें तो ग्रीन फूड कलर भी डाल सकते हैं। यहाँ पर मैं थोड़ा सा दो से तीन tablespoon liquid food colour डाल रही हूँ। अगर आपके पास लिक्विड फूड कलर नहीं है तो ड्राई फूड कलर ही पानी में थोड़ा सा ऐड करके इसमें डाल सकते हैं।
इस शरबत को आप बनाकर फ्रिज में रखकर।
आठ से दस दिन तक पी सकते हैं। ये शरबत बहुत ही हेल्दी रहता है। आपकी फैमिली और आपके बच्चों को बहुत ही हेल्दी शरबत आप दे सकते हैं। इसमें कोई भी आर्टिफिशियल चीज़ें हमने ऐड नहीं किए हैं। बस दस से पंद्रह मिनट अगर आप अपना टाइम इस शरबत को दे देंगे ना तो बहुत ही हेल्दी शरबत आप अपनी फैमिली को दे सकते हैं। यहाँ पर थोड़े से आइस क्यूब मैं डाल रही हूँ। अगर ठंडाई का मौसम है तो आइस क्यूब आप स्किप कर सकते हैं। अगर गर्मी का मौसम है तो आइस क्यूब डालकर पीजिए, ये शरबत बहुत ही मज़ेदार रहेगा। अब चलिए सर्व करते हैं। एक गिलास में हम डालकर इसको सर्व करेंगे। यहाँ पर देखिए बहुत ही टेस्टी शरबत बना है फ्रेंड्स। अगर आपको हमारा वीडियो पसंद आया है तो ज़रूर से सब्सक्राइब कीजिए, शेयर कीजिए। मिलते हैं अगले वीडियो में। Thank you.